हेलो व्हाट्सअप दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? एक बार फिर Sahi Jawab में मैं सिद्धार्थ आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों आज का video जो है बड़ा ही इंटरेस्टिंग होने वाला है। आज हम हेड टू हेड कंपेयर करने जा रहे हैं Airtel के prepaid plans को और Jio के prepaid plans को। हम एक्चुअली आपको जो है वो स्क्रीन के ऊपर दिखाएंगे कि कौन सी कंपनी कौन से प्लान कितने रुपए में ऑफर कर रही है, उसके साथ साथ आपको एडिशनल बेनिफिट क्या मिल रहे हैं, और अंत में हम ये भी जानेंगे कि इन दोनों कंपनियों में से कौन से कंपनी के प्लान जो है वो हमें ज़्यादा वैल्यू फॉर मनी लगते हैं, क्योंकि ये आपके हार्ड अर्न मनी होते हैं और हर महीने आपको उसका रिचार्ज करना होता है। तो ऐसे में आप कोई ऐसी कंपनी चूज़ करें जो कि आपको कम पैसे में भी अच्छे खासे बेनिफिट दे सके, तो ये आपके लिए ज़्यादा बेहतर रहेगा। साथ ही साथ एक न्यूज़ मैं आपको और देता चलूँ, और वो न्यूज़ ये है कि अभी 2022 में ट्राई ने जो है वो एक और अपना फैसला सुनाया हुआ है, जिसके अंदर उन्होंने कहा है कि जो 28 डेज़ के प्लान आया करते थे, अब कंपनीज को कम से कम हर एक सेक्शन में एक एक प्लान ऐसा रखना पड़ेगा जिसकी वैलिडिटी पूरे 30 दिन की हो। तो आखिरकार ये कंपनियां 28 डेज़ का प्लान क्यों रखती थी? क्योंकि हमेशा से ही 28 डेज़ अगर आप कैलकुलेट करें पूरे साल के हिसाब से, तो पूरा एक रिचार्ज आपको एक्स्ट्रा करना पड़ता है, क्योंकि हर महीने के दो-दो दिन आपके कट रहे हैं, हर महीने में 2 दिन आपको कम रिचार्ज मिल रहा है, तो वो दो-दो दिन ऐड करके पूरा एक महीना हो जाता है और उतना एक रिचार्ज कंपनी को ज़्यादा मिलता है आपकी तरफ से। इसकी वजह से वो 28 डेज़ का हमेशा प्लान रखते थे, लेकिन अभी ट्राई ने कहा है कि अब 30 डेज़ का एक पैक तो कम से कम आपको वहाँ पर ऑफर करना पड़ेगा। हालांकि ये निर्णय जो है वो अभी-अभी आया हुआ है, कंपनियों ने अब तक वो 30 डेज़ वाले प्लान जो है वो इंट्रोड्यूस नहीं कराए हैं, लेकिन जल्द ही करा देंगे। तो हाल फिलहाल जो प्लान्स अभी ऑफर किए जा रहे हैं वो हम देख लेते हैं, लेकिन उससे पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं, अब तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है, तो भैया जल्दी से जल्दी चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए। तो चलिए दोस्तों सीधा चलते हैं मेरे मोबाइल स्क्रीन के ऊपर।
तो ये देखिए जी, शुरुआत हम करेंगे यहाँ पर Jio से, और Jio के अंदर हम देखेंगे कि कौन से कौन से प्लान्स हाल फिलहाल जो है वो आ रहे हैं। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों, मैंने एक फ़िल्टर भी यहाँ पर पहले से ही अप्लाई करके रखा हुआ है। तो वन जी बी पर डे वाले जो पैक्स हैं वो हम पहले देखने वाले हैं। Jio कंपनी जो है वो तीन ऐसे पैक्स यहाँ पर ऑफर करती है। तो यहाँ पर देखिए, पहला पैक जो आपको दिखाई पड़ रहा है वो है दो सौ नौ रुपये का, जिसके अंदर आपको अट्ठाईस दिन की वैलिडिटी और one G B data per day मिलता है। यहाँ पर इसके डिटेल्स अगर आप देखें तो ये देखिए, pack validity 28 days, total data 28 GB यानी कि वन जी बी पर डे। उसका स्पीड आपको कितना मिलने वाला है तो डाटा एट हाई स्पीड, तो वन जी बी का डाटा जो है वो आपको दिन का हाई स्पीड डाटा मिलने वाला है, लेकिन उसमें स्पीड कितना मिलेगा ये कंपनी ने लिखा हुआ नहीं है। साथ ही साथ आपको इसके अंदर वॉइस कॉलिंग भी जो है वो अनलिमिटेड मिलने वाली है और साथ ही साथ एसएमएस जो है वो 100 एसएमएस पर डे का आपको बेनिफिट मिल जाएगा। इसी के साथ साथ सब्सक्रिप्शन देखिए, यहाँ पर आप देख सकते हैं Jio TV, Jio cinema, Jio security और साथ ही साथ यहाँ पर Jio क्लाउड, ये चार चीज़ों की इसके साथ जो है वो आपको सब्सक्रिप्शन फ्री में आती है। और आपका एक जी बी डेटा होने के बाद आपका जो इंटरनेट है वो चलता रहेगा, लेकिन वो 64 के बी पी एस पर चलेगा। इसके बाद का जो प्लान है वो आता है, ये देखिए वन सेवेंटी नाइन रुपीज़ का, जिसके अंदर वैलिडिटी 24 दिन की ही दी गई है और one G B data per day आपको देखने को मिलता है। और यहाँ पर देखिए 24 जी बी 24 डेज़ यानी कि एक जी बी पर डे आपको मिलेगा। इसके अंदर भी आपको अनलिमिटेड वॉइस कॉलिंग और 100 S M S per day का आपको बेनिफिट मिल जाता है। और साथ ही साथ जो सारे आपको यहाँ पर सब्सक्रिप्शंस मिलते हैं वो भी बिल्कुल सेम है। और आपका डेटा लिमिट जब ख़त्म हो जाएगा कोटा, उसके बाद वो 64 के बी पी एस पे चलने वाला है। इसके बाद जो प्लान आता है वो है 149 का, जिसकी वैलिडिटी अब इन्होंने गिरा करके केवल 20 दिन की की हुई है और इसमें आपको वन जी बी पर डे मिल जाता है। तो वन जी बी पर डे का सबसे सस्ता प्लान आपको वन फोर्टी नाइन रुपीज़ का मिल रहा है, लेकिन उसकी वैलिडिटी जो है वो केवल 20 दिन की ही बची हुई है। और बाकी सारे जो बेनिफिट्स है वो बिल्कुल सेम है जैसे कि बाकी प्लान्स के यहाँ पर आते हैं। इसके बाद हम जाएंगे यहाँ पर 1.5 जीबी पर डे के प्लान्स के ऊपर। तो 1.5 जीबी के 6 प्लान कंपनी ऑफर करती है और इसके अंदर जो है वो वैलिडिटी ये आप देख सकते हैं दो हज़ार पाँच सौ पैंतालीस रुपये का भी प्लान है जिसकी वैलिडिटी 336 दिन की होती है और 1.5 जीबी पर डे आपको डेटा मिलता है। इसके अंदर के बेनिफिट्स अगर आप देखें तो बेनिफिट्स बिल्कुल सेम है जैसे कि 1 जीबी पर डे के प्लान्स हैं उनके जो बेनिफिट्स हैं वही बेनिफिट्स इसके हैं, बस यहाँ पर वैलिडिटी और डेटा ज़्यादा मिलता है और 1.5 जीबी पर डे आपको हाई स्पीड डेटा मिल जाता है। बाकी सारे जो बेनिफिट्स हैं वो बिल्कुल सेम है। यहाँ पर ये देखिए छः सौ छियासठ रुपये का प्लान आता है जिसकी वैलिडिटी भी 84 डेज़ की है एंड 1.5 जीबी पर डे का आपको बेनिफिट मिलता है और बाकी सारे बेनिफिट्स भी बिल्कुल सिमिलर हैं। इसके बाद 479 का एक प्लान आता है जिसकी वैलिडिटी यहाँ पर आप देख सकते हैं तो 56 डेज़ की आपको देखने को मिलती है। इसके बाद 239 जिसकी वैलिडिटी 28 डेज़ की है और डेटा जो है वो 1.5 जीबी पर डे का है। तो मोस्ट ऑफ कंज्यूमर्स जो है वो इसी प्लान को यहाँ पर ऑप्ट करते हैं 239 रुपीज़ का, जिसकी वैलिडिटी 28 डेज़ की होती है, मतलब तकरीबन महीने भर चलता है। इसके अंदर भी जो है वो बेनिफिट्स बिल्कुल सेम आते हैं। Jio ने सब्सक्रिप्शंस के मामले में ज़्यादा कुछ खिलवाड़ नहीं किया हुआ है। इसके नीचे आता है ये 199 का प्लान जो कि 23 डेज़ की वैलिडिटी के साथ आता है। उसके बाद ये आप देख सकते हैं ये वन हंड्रेड एंड नाइनटीन रुपीज़ का प्लान, जिसकी वैलिडिटी केवल 14 दिन की है और one point five G B per day आपको इसके अंदर मिलता है और उसकी भी सारे जो डिटेल्स है वो आप आपके स्क्रीन पे देख सकते हैं। तो अब हम चलते हैं 1.5 जी बी से 2 जी बी पर डे के पैक्स के ऊपर, जिनको कंज्यूमेशन ज़्यादा होता है, जिनको काम वगैरह भी करना पड़ता है, उनके लिए ये प्लान्स लाए गए हैं कंपनी के द्वारा। तो यहाँ पर पहला प्लान आप देख सकते हैं तीन हज़ार एक सौ उन्नीस रुपये का है, जिसकी वैलिडिटी पूरे 365 डेज़ की है। पूरे एक साल का आपको इसके अंदर जो है वो वैलिडिटी मिलता है। Two G B per day data है और टेन जी बी जो है वो लमसम डेटा भी आपको मिल जाता है। यानी कि कहीं इधर उधर हो गया, किसी दिन आपको ज़्यादा डेटा लग गया तो ये एडिशनल दस जी बी का डेटा जो है वो आपको उन्होंने दे के रखा हुआ है, बिल्कुल मुफ्त में आप उसको इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके डिटेल्स आपको दिखाऊं तो ये देखिए, 365 डेज टोटल डेटा 740 GB, data at high speed two G B per day plus ten G B, voice calling unlimited मिलेगा, S M S hundred S M S per day आपको मिल जाएंगे। और सब्सक्रिप्शंस के अंदर एक चीज़ और ऐड हो जाती है और वो है डिज्नी प्लस हॉटस्टार की। तो ये एक चीज़ मुझे काफ़ी अच्छी लगी कि two G B per day के जो प्लान्स है उसके अंदर डिज्नी प्लस हॉटस्टार उन्होंने ऐड किया है, एटलीस्ट सबसे महंगे वाले प्लान में। अब बाकी के प्लान भी खैर हम देख ही लेते हैं। तो ये देखिए, जैसे ही यहाँ पर थोड़ी सी कीमत ड्रॉप हुई दो हज़ार आठ सौ उनासी रुपये, तो इसके अंदर जो है वो आपको डिज्नी प्लस हॉटस्टार देखने को नहीं मिलता है। इसकी भी वैलिडिटी 365 डेज़ की है, टू जी बी पर डे आपको डेटा मिलता है, बस इसके अंदर जो है वो हॉटस्टार का सपोर्ट नहीं मिल पाता है। ये आप देख सकते हैं यहाँ पर सब्सक्रिप्शंस के अंदर से हॉटस्टार गायब है, डिज्नी प्लस हॉटस्टार। यहाँ पर ये वाला देखिए, ये एक हज़ार छियासठ रुपये का प्लान है जिसके अंदर 84 डेज़ की वैलिडिटी है और इसके अंदर जो है वो आपको फाइव जी बी एडिशनल डेटा दिया गया है। और 84 डेज़ में आपको कहीं आ, किसी दिन ज़्यादा डेटा लग गया तो इस फाइव जी बी एक्स्ट्रा कोटा से जो है वो आप डेटा इस्तेमाल कर सकते हैं। वो चीज़ आपको ये 2879 वाले प्लान में नहीं देखने को मिलती है। तो आपको अगर एक साल का प्लान चाहिए और वो भी किफ़ायती चाहिए तो 2879 वाला प्लान जो है वो ज़्यादा सही रहेगा। इसके बाद आता है 799 का प्लान, यानी कि आठ सौ रुपये का प्लान है ये, जिसकी वैलिडिटी छप्पन दिन की है, वो भी पूरे साठ दिन की वैलिडिटी नहीं है, जिसके अंदर आपको two G B per day data मिलता है, लेकिन इसके अंदर एडिशनल कोई भी आपको डेटा जो है वो नहीं मिल पाता है। लेकिन इसके अंदर आपको डिज्नी प्लस हॉटस्टार का जो है वो सपोर्ट मिल जाता है। ये आप देख सकते हैं यहाँ पर डिज्नी प्लस हॉटस्टार आपको मिल जाता है और बाकी Jio के जो एप्लीकेशंस हैं उनका सपोर्ट हर एक रिचार्ज के साथ आपको मिल जाता है। ये देखिए, ये 719 का पैक है, इसकी भी 84 डेज़ की वैलिडिटी है, two G B data per day आपको मिल जाता है। इसके नीचे आता है पाँच सौ तैंतीस रुपये का प्लान, जिसकी भी वैलिडिटी छप्पन दिन की है, दो G B data per day आपको मिल जाता है, लेकिन इसके अंदर कोई भी एडिशनल डेटा कोटा नहीं है। साथ ही साथ इसके अंदर कोई भी आपको डिज्नी प्लस हॉटस्टार का सपोर्ट देखने को नहीं मिलता है। इसके बाद आता है 499 यानी कि पाँच सौ रुपये का प्लान, जिसकी वैलिडिटी 28 दिन की है, two G B per day data मिल जाता है, डिज्नी प्लस हॉटस्टार का सपोर्ट मिल जाता है, लेकिन इसके अंदर कोई भी एडिशनल डेटा का कोटा आपको नहीं मिल पाता है। तो वैसे अगर देखा जाए यहाँ पर आपको अगर डिज्नी प्लस हॉटस्टार चाहिए तो आपको पाँच सौ रुपये दे करके 28 दिन का यहाँ पर प्लान मिल सकता है। लेकिन अगर आपको डिज्नी प्लस हॉटस्टार मायने नहीं रखता है उतना, तो आप थोड़े पैसे ज़्यादा दे करके छप्पन दिन की वैलिडिटी वाला प्लान यहाँ पर ले सकते हैं। इसके अंदर खाली फ़ायदा इतना ही है कि डिज्नी प्लस हॉटस्टार का फ्री सब्सक्रिप्शन आपको मिल जाता है। इसके नीचे का जो ये प्लान है ये तीन सौ रुपये वाला है, जिसके अंदर केवल अट्ठाईस दिन की validity, two G B per day data मिल जाता है और बाकी कोई डिज्नी प्लस हॉटस्टार वगैरह ऐसी कोई फैंसी चीज़ें नहीं है। इसके नीचे आ जाता है ये वाला प्लान जो कि 249 का है, जिसके अंदर 23 डेज़ की वैलिडिटी आपको देखने को मिलती है और डेटा टू जी बी का देखने को मिलता है पर डे। और अब आखिरी चीज़ यहाँ पर थ्री जी बी पर डे का भी पैक जो है वो हम देख लेते हैं। तो यहाँ पर थ्री जी बी वाले केवल चार पैक कंपनी ऑफर करती है, जिसके अंदर पहला आप यहाँ पर देख सकते हैं 4199, जिसकी validity 365 days and three G B per day आपको मिलता है। ये आप देख सकते हैं इसके बेनिफिट, लेकिन इसके अंदर डिज्नी प्लस हॉटस्टार नहीं है। उसके नीचे ये वाला आता है ग्यारह सौ निन्यानवे रुपये, चौरासी दिन की validity, three G B data per day. इसके बाद ये छः सौ एक रुपये का प्लान आता है, जिसकी वैलिडिटी पूरे 28 दिन की है, जिसके अंदर डिज्नी प्लस हॉटस्टार भी आता है और यही इनका सबसे पॉपुलर पैक भी होने वाला है, क्योंकि जनरली लोग मंथली रिचार्ज करना ही ज़्यादा प्रेफर करते हैं। कोई भी एक साथ जो है वो एनुअल पैक या 84 डे पैक कम ही इस्तेमाल करते हैं। तो इसकी वजह से आपने देखा होगा कि Jio हर एक 28 डेज वैलिडिटी वाले पैक के साथ जो है वो डिज्नी प्लस हॉटस्टार देने की कोशिश ज़रूर करता है और इसके अंदर एडिशनल बेनिफिट के तौर पर छह जी बी आपको एक्स्ट्रा डेटा भी मिल जाता है, जो कि आप कभी भी इस्तेमाल कर सकते हैं। सो, ये काफ़ी ज़्यादा किफ़ायती पैक लगता है, क्योंकि आपको थ्री जी बी डेटा वैसे भी मिल रहा है and six G B additional data भी मिल रहा है, साथ ही साथ आपको इसके अंदर डिज्नी प्लस हॉटस्टार का भी सपोर्ट मिल पा रहा है। तो ये काफ़ी अच्छा प्लान यहाँ पर साबित होता है। और फिर उससे सस्ता वाला जो है वो है चार सौ उन्नीस रुपये, जिसके अंदर कोई एडिशनल डेटा नहीं मिलेगा और डिज्नी प्लस हॉटस्टार भी नहीं मिलेगा, लेकिन उसकी वैलिडिटी 28 दिन की होगी और three G B per day data आपको इसके अंदर मिलने वाला है। तो ये हमने one, one point five, two and three G B के पैक्स, अ, Jio के देख लिए। अब चलिए Airtel के ऊपर चलते हैं। तो ये हम Airtel के ऊपर आ चुके हैं और Airtel का सबसे ऊपर ही आपको मिल जाता है सेवन नाइनटीन रुपीज़ का प्लान, सात सौ उन्नीस रुपये, one point five G B per day मिलता है, जिसकी वैलिडिटी आपको 84 डेज़ की मिलने वाली है। और इसके अगर बेनिफिट्स देखें तो यहाँ पर फ्री मोबाइल एडिशन फ्री ट्रायल मिलती है अमेजॉन प्राइम वीडियो की, और साथ ही साथ ये अपोलो 24/7 सर्कल, तो अपोलो फार्मेसी का आपको सपोर्ट मिलता है। Free online courses Shaw academy की तरफ से आपको मिलती है। Get rupees hundred cashback on FASTag. तो जैसा कि आपको पता है कि यहाँ पर Airtel जो है वो अपने फास्टैग भी बेचता है, तो आपके पास अगर फास्टैग है तो आपको हंड्रेड रुपीज़ कैशबैक आपके फास्टैग में एडअप हो जाएगा। फ्री हेलो ट्यून्स मिल जाती है और विंक म्यूज़िक का भी एक्सेस इसके अंदर मिल जाता है। इसके बाद जो है वो 479 का प्लान आता है जो कि छप्पन दिन की वैलिडिटी के साथ आता है। 1.5 जीबी का ये प्लान है और इसके अंदर भी जो है वो आपको अमेज़ॉन प्राइम वीडियो का ट्रायल पैक मिल जाता है। Claim your 30 day free trial and start watching. तो ये 30 दिन का फ्री ट्रायल आपको मिलता है और बाकी सारे बेनिफिट जो है वो बिल्कुल सेम है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं SMS tariff, post daily 100 SMS limit charging will be one rupees one point five S T D, यानी कि 100 आपको एस एम एस जो है वो फ्री मिलने वाले हैं। और आपका जो फास्ट डेटा का कोटा है वो पार होने के बाद 64 के बी पी एस, तो ये बिल्कुल Jio जैसा ही है। इसके बाद ये वाला पैक आता है जो कि तीन सौ रुपये one point five G B twenty eight days के लिए, और इसके भी आप बेनिफिट्स देखें तो बिल्कुल सिमिलर बेनिफिट्स कंपनी की तरफ से दिए गए हैं। ये 265 का भी है जो कि वन जी बी पर डे वाला डेटा है, जिसकी भी वैलिडिटी 28 डेज़ की आपको दी गई है। और जैसा कि आप देख पा रहे होंगे कि यहाँ पर वन जी बी वाला पैक केवल एक ही यहाँ पर रखा गया है। इसके बाद टू जी बी वाले पैक शुरू होते हैं। यहाँ पर 839 का पैक है, टू जी बी 84 डेज़ की इसकी वैलिडिटी आती है। और इसके अंदर एक एडिशनल चीज़ आप देख सकते हैं, extreme mobile pack 84 days free access to any one of the select Extreme channels, जिसके अंदर Sony Liv, Lions Gate Play, Eros Now, Hoichoi, Manoranjan या क्या है ये मनोरमा मैक्स, ये सब कुछ आपको Airtel एक्सट्रीम ऐप के ऊपर देखने को मिल जाता है। एक चैनल को ही आप इसमें से चूज़ कर सकते हैं और साथ ही साथ ये 30 डेज़ का फ्री ट्रायल आप देख सकते हैं। और फिर बाकी के जो सारे बेनिफिट्स हैं वो बिल्कुल सिमिलर हैं और बाकी स्पीड के वगैरह भी चार्जेस बिल्कुल सेम है। इसके बाद आप देख सकते हैं ये, अ, 549 का प्लान है जो भी टू जी बी पर डे है, जिसकी छप्पन दिन की वैलिडिटी है। इसके बाद ये तीन सौ उनसठ रुपये का प्लान है, two G B per day, twenty eight days validity. इसके साथ ये एक्सट्रीम मोबाइल पैक भी आपको मिल जाता है। और ये फिर आते हैं हायर जीबी के प्लान, जो कि है यहाँ पर 455 का, जिसके अंदर सिक्स जी बी का डेटा मिलता है, जिसकी वैलिडिटी 84 डेज की है। लेकिन ये जो है ये पर डे वाला प्लान नहीं है, ये six G B total eighty four days के लिए आपको मिलने वाला है, पर डे के लिए नहीं। और ये इसका जो है वो और एक किफ़ायती प्लान है, लेकिन यहाँ पर भी जो है वो ये टोटल डेटा है, ये पर डे डेटा नहीं है। Two G B data for twenty eight days, तो ये 179 वाला पैक आपको मारना पड़ेगा। इसके नीचे ये देखिए 699 यानी कि सात सौ रुपये का प्लान है, जो कि थ्री जी बी पर डे के साथ आता है, जिसकी वैलिडिटी छप्पन दिन की आती है। इसके अंदर जो है वो अमेज़ॉन प्राइम मेंबरशिप आपको टोटली दी गई है, यह आप देख सकते हैं अमेज़ॉन प्राइम मेंबरशिप, और ये एक्सट्रीम मोबाइल पैक के अंदर जो है वो एक चैनल आप सिलेक्ट भी कर सकते हैं और बाकी सारी चीज़ें जो हैं वो बिल्कुल सिमिलर है। तो यहाँ पर मेन फ़र्क आप देख सकते हैं कि जो थ्री जी बी पर डे वाला प्लान है तो Airtel अपने प्लान के साथ जो है वो अमेज़ॉन प्राइम की मेंबरशिप देता है, वेयर एज Jio जो है वो डिज्नी प्लस हॉटस्टार की मेंबरशिप आपको दे देता है। तो ये अब आपको यहाँ पर चूज़ करना पड़ेगा कि आपके लिए कौन सा सही रहेगा। ये वाला प्लान जो है वो काफ़ी ज़्यादा वैल्यू फॉर मनी आपको दिखाई देता है अगर आपको पूरे 365 डेज़ की वैलिडिटी चाहिए तो। ये देखिए, ये तीन हज़ार रुपये का प्लान है जिसके अंदर टू जी बी डेटा आपको पर डे मिलेगा और इसके बेनिफिट्स अगर आपको दिखाऊं तो ये देखिए डिज्नी प्लस हॉटस्टार मोबाइल, तो ये आपको फ्री में मिल रहा है और अमेजॉन प्राइम का थर्टी डे फ्री ट्रायल भी मिल रहा है और बाकी के डिटेल्स आप यहाँ पर देख सकते हैं जो कि बिल्कुल सिमिलर हैं बाकी के प्लान्स के अनुसार। तो अब हम जाते हैं थोड़े से किफ़ायती प्लान्स की ओर। तो ये देखिए वन जी बी पर डे का सबसे किफ़ायती प्लान जो है इनका वो यहाँ पर आप देख सकते हैं, लेकिन इसकी वैलिडिटी जो है वो केवल 24 डेज़ की रखी गई है, जो कि टू थर्टी नाइन रुपीज़ का प्लान है और ऐसा ही प्लान Jio का भी है। तो यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा कॉम्पिटिटिव चीज़ें इन्होंने रखी हुई हैं। इसके अंदर ये आपको प्राइम वीडियो का जो है वो मोबाइल ट्रायल मिलता है और बाकी के बेनिफिट्स में से जो है वो एक फास्टैग वाला बेनिफिट इन्होंने हटा दिया है और बाकी डिटेल्स आप यहाँ पर देख सकते हैं। और एक प्लान भी इन्होंने निकाला हुआ है जो कि है दो सौ नौ रुपये का, जो कि वन जी बी पर डे आपको मिलता है, लेकिन ये केवल इक्कीस दिन का प्लान है। Jio का बीस दिन का प्लान है, इनका इक्कीस दिन का है। तो वैसे अगर देखा जाए तो काफ़ी ज़्यादा नेक टू नेक कंपटीशन आपको बहुत ज़्यादा यहाँ पर देखने को मिल रही है। लेकिन अगर ऑल इन ऑल अगर मैं आपको बताऊं तो Airtel के पास अपना बेनिफिट ये है कि इसके अंदर कुछ पैक्स ऐसे हैं जिसके अंदर आपको हंड्रेड रुपीज़ का कैशबैक भी मिल रहा है अगर आप फास्टैग इस्तेमाल करते हैं। तो ये एक काफ़ी बड़ा बेनिफिट मुझे Airtel की तरफ से लगता है। बाकी मैं खुद Airtel और Jio दोनों ही इस्तेमाल करता हूँ, तो स्पीड वाइज भी मुझे Airtel जो है वो ज़्यादा सही लगता है Jio के मुकाबले, क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि Jio की जो रेंज है वो कुछ-कुछ एरियाज़ में काफ़ी ज़्यादा वीक हो जाती है, जिसकी वजह से स्पीड कम आता है। तो Airtel के मामले में थोड़ा सा कॉस्ट आपको ज़रूर ज़्यादा है, ये एक डाउनसाइड ज़रूर है इसका, लेकिन उसके बदले में जो है वो चार चीज़ें आपको एक्स्ट्रा भी मिल सकती है, क्योंकि Added Benefits आप देख सकते हैं कि ये अपोलो का भी एक मिल जाता है आपको, विंक म्यूज़िक को एक्सेस मिल जाता है, साथ ही साथ जो है वो आपको कॉलर ट्यून वगैरह भी मिल जाती है। Jio के अंदर जो है वो आपको डिज्नी प्लस हॉटस्टार के परे जा कर के जो है वो ज़्यादा कोई चीज़ें देखने को नहीं मिलती है। बाकी उनके जो खुद के एप्लीकेशन है उसके अंदर आपको वो Jio सिनेमा वगैरह ये सारी चीज़ें मिल जाती हैं। और उसका एक बेनिफिट ये है कि आप कोई सा भी पैक रिचार्ज कर लीजिए, चाहे वो एकदम सस्ता भी क्यों ना हो, उसके अंदर वो Jio सिनेमा का आपको मिल जाता है वैलिडिटी। तो ये एक अच्छा उसके बारे में ज़रूर है। तो ऑल इन ऑल अगर देखा जाए तो स्पीड के मामले में मैं Airtel को ज़्यादा मार्क्स दूंगा, और अगर आपको किफ़ायती ज़्यादा चाहिए तो फिर मैं Jio की तरफ आपको रुख करने का ज़रूर सजेशन देने वाला हूँ। तो बस दोस्तों आज के video में बस इतना ही। I hope ये video आपको पसंद आया होगा, काम का लगा होगा। तो दोस्तों अगर video पसंद आया है तो video को लाइक ज़रूर कर दीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए। कुछ सवाल है आपके तो नीचे कमेंट सेक्शन में आप ज़रूर पूछ सकते हैं।